आज मैं लाई हूँ आप सभी के लिए मेरी मोस्ट फेवरेट recipe, जिसे मैं बिना भूख के कभी भी खा सकती हूँ। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने रख दिया है पानी बॉईल होने के लिए। इसमें मैं डाल देती हूँ bathuaa. bathuaa के हम पूड़ी बनाएंगे और जो पूड़ी मुझे बहुत बहुत ज़्यादा पसंद है। इस bathuaa को मैंने पानी में बॉईल करके इसका पेस्ट बना लिया है, मिर्च और लहसुन और थोड़ा से अदरक के साथ। यहाँ पर मैंने आटा ले लिया है, ये नॉर्मल सा गेहूं का आटा है। इसे मैंने थोड़ा सा नमक डाल दिया और ये जो bathuaa का पेस्ट हमने बनाया था वो पेस्ट भी मैंने इसमें ऐड कर दिया। और ये जो recipe है ये मेरी मोस्ट फेवरेट है, इसीलिए मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है इस recipe को पूरा देखिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना एंड मुझे कमेंट करके ये ज़रूर बताना कि आपको ये पूड़ियाँ कैसी लगती हैं या फिर आपकी कोई और फेवरेट डिश हो तो वो भी ज़रूर बताना। तो देखिए यहाँ पर मेरा जो है आटा मलकर रेडी हो चुका है। हमें यहाँ पर आटे को ज़्यादा सॉफ्ट या ज़्यादा टाइट नहीं मलना है, नॉर्मल सा आटा मलना है। अब हम इसकी छोटी-छोटी सी लोइयाँ तोड़ लेंगे, छोटे-छोटे से पेड़े बना लेते हैं पूड़ियों के लिए। एक तरफ मैंने ऑयल भी गर्म होने रख दिया है कढ़ाई पे। तो ये देखिए, ये मैंने छोटी-छोटी से इसके गोल-गोल से पेड़े बना लिए। ये जो पूड़ियाँ हैं बथुए की, ये मेरी इतनी पसंद है मुझे कि जब मैं इसे बना रही थी तो मैं सोच रही थी कब ये जल्दी से बनकर रेडी हो और कब मैं इन्हें खाऊं। और सबसे स्पेशल सी बात, इसके साथ मैंने bathuaa का रायता भी बनाया है, जिसका वीडियो मैंने आपको पहले ही सेंड कर दिया है, आप देख सकते हैं मेरे चैनल पे। इसके पहले जो मैंने वीडियो सेंड किया था वो bathuaa के रायते का ही था। तो यहाँ पर देखिए, अब मैं इसकी छोटी-छोटी सी पूड़ियाँ बना लेती हूँ। ये मैंने यहाँ पर छोटी सी एक पूड़ी इसकी बेल ली है। यहाँ पर हमें तीन चार पूड़ी इकट्ठी करके बेल लेना है, तब हम इन्हें सेकेंगे। और एक इंपॉर्टेंट बात, जब भी, भी हम bathuaa या पालक की पूड़ी बनाते हैं तो उसे सरसों के तेल में ही फ्राई कीजिए, इससे इसका टेस्ट और भी अच्छा आएगा। अगर आप रिफाइंड यूज़ करते हैं तो यूज़ कर सकते हैं, बट मेरी तो सलाह यही रहेगी कि कभी भी आप अगर कोई भी मसाले वाली पूड़ी बनाते हैं तो उसे सरसों के तेल में फ्राई कीजिए। एक बार ट्राई ज़रूर करना और आपको पता चल जाएगा टेस्ट कितना अच्छा आता है। तो यहाँ देखिए मेरी एक पूड़ी फ्राई हो चुकी है। अब मैंने इसमें दूसरी पूड़ी डाल दी है और साथ में तीसरी पूड़ी भी डाल दी है। कढ़ाई मेरी थोड़ी बड़ी है तो मैं आराम से दो से तीन पूड़ियाँ इसमें इकट्ठा सेक सकती हूँ। और मुझे भूख इतनी लग रही थी ना, मुझसे तो रहा ही नहीं जा रहा था, इसलिए मैंने जल्दी जल्दी सारी अपनी पूड़ियाँ सेक ली। अब ये मेरी लास्ट वाली पूड़ी है, बस ये भी अब सिक जाएगी, जिसे मैंने डाल दिया है कढ़ाई में। ये देखिए कितनी बढ़िया फूल रही है, सारी की सारी पूड़ियाँ मेरी यहाँ पर फूली हुई हैं। अगर आप आटा ज़्यादा सॉफ्ट कर देंगे पूड़ियों का तो पूड़ियाँ नहीं फूलेंगी, इसीलिए इसे ना ज़्यादा सॉफ्ट करना है ना ज़्यादा टाइट। ये देखिए मेरी यहाँ पर सारी पूड़ियाँ सिक कर रेडी है और साड़ी अच्छे से फूली हुई हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you.